Hello everyone, welcome back to the sweet simple life. कैसे हो आप सब? यहाँ पे मेरे घर पे अब लास्ट ये काम है। एक्चुअली हाउस यहाँ पे जब न्यू हाउस हम लेते हैं ना, बिल्ड किया हुआ उनकी तरफ से, तो हमें वन ईयर की वारंटी दी जाती है कि आफ्टर वन ईयर जो भी यहाँ पे छोटी मोटी सी डैमेजेस हो, जैसे कि पेंट पेंट निकल जाना, या फिर कई बार ना एडजस्ट होता है, घर नया घर होता है तो क्योंकि ये वुडन हाउस होते हैं यहाँ पे, सो वेदर के हिसाब से थोड़ी बहुत एडजस्टमेंट होती है, उस हिसाब से थोड़ी क्रैक हो, कुछ भी प्रॉब्लम हो छोटी मोटी, तो वो वन वन ईयर के बाद सारे वारंटी के अंदर आता है, वो फिक्स करके जाते हैं। सो जहाँ जहाँ हमें डैमेजेस दिखते हैं वहाँ ब्लू टेप हम लगा के रखना है, उनके तरफ से ही ये प्रोवाइड किया जाता है जब हाउस हम बाई करते हैं तब। सो आज से ये काम शुरू हो रहा है, तीन दिन तक चलेगा। आ, सो बस यहाँ पे बहुत जल्दी आठ बजे वो लोग आ जाने वाले थे। सो सबसे पहले तो मेरी होती है चाय यहाँ पे, क्योंकि अब आने के बाद उनको कितना टाइम लगेगा हमें पता नहीं था।
Let, um, if you don't mind, just kind of.
सो सबसे पहले मैंने यहाँ चाय स्टार्ट कर दी मेरी।
Good morning.
Um, there's that's the only one in this room actually.
I already seen these.
These ones you got. Um.
Can this be moved?
Uh, yeah. We can move that.
Just a little bit, 'cause it's probably.
So exact आठ बजे ये लोग आ गए थे और आज बारिश भी बहुत हो रही है, तीन दिन रहेगी, एक हफ्ता पूरा ही रहने वाला था बारिश, और बारिश में भी आ रहे थे। लेकिन गुड थिंग कि ये लोग ना शूज़ बाहर निकाल के आते हैं, सॉक्स वगैरह पहना होता है। सो इतना घर में जो कहते हैं ना पानी वाला घर हो जाए वो नहीं होता। सो ये इस तरह की चीज़ें बहुत ध्यान में रखी जाती है यहाँ पे। So that is really good. So यहाँ पे जहाँ जहाँ जो टेप लगाई है मौसमी सारा कुछ डायरेक्शन दे रही है, मैं अपना Kitchen में करे जा रही हूँ काम। सो यहाँ पे आप देख सकते हो इस तरह के पेंट किए जा रहे हैं। सो आज क्या करेंगे, फर्स्ट डे वो लोग सारा जहाँ पे हम लोग ने टेप लगाए हैं वहाँ पेंट करेंगे। और ये देखिए, ये किस किस को याद है जब हम छोटे थे कहाँ कहाँ पे होता था ये मेलों में ना इस तरह के, पता है लंबी लकड़ी के ऊपर आते थे इस तरह से, हम देख के बड़े खुश होते थे। तो आज वही वाली पुरानी बातें याद आ गई कि देखो ये लोग, और बहुत इसको लेडर लेने की ज़रूरत नहीं है, एक मुझे यूनिक सा लगा ये कि इसे लेडर लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, बस इसी से ये अगर हाइट पे रीच करना हो ना तो इस तरह का यूनिक मुझे लगा ये। I don't know क्या कहा जाता है इसे, मुझे इसका नाम याद नहीं है, लेकिन मेलों में बहुत दिखता था हम जब छोटे थे जाते थे तब। तो ये देखिए मैंने छोटी-छोटी सी क्लिप ले ली यहाँ पे।
सो बहुत अच्छा लग रहा था, मैं मुझे देख के खुशी भी हो रही थी।
Yeah, it, it looks like it was stuff like these.
मैंने उससे पूछा भी कि this is the really unique things and he said yeah that's सब, क्योंकि लेडर होता है ना, सो हर जगह उसे उठा के लेके जाना, ये बस वॉक करके ही जहाँ पे उसे रीच करना है, पेंट करना है, पेंट कर लिया। सो यहाँ पे पेंटिंग वगैरह डन हो गई थी ऑलमोस्ट। और जहाँ जहाँ पे जो पेंट गिरा था बेसिक cleaning करके ही जाते हैं ये लोग, लेकिन फिर भी देखिए ये ना मॉपिंग आई मीन स्वीपिंग कर रही है अभी यहाँ ये लेडी। जहाँ काम डन हो गया वहाँ से ये सारा कुछ कचरा लिए जा रही है, लेकिन फिर भी जो हमारे हिसाब से cleaning होती है वो नहीं हो रही थी। लेकिन फिर भी जो मोटा-मोटा कचरा होता है ना वो लोग ले लेते हैं, लेकिन ये जो वाइट धब्बे होते हैं पेंट के वो नहीं निकलते। सो अभी-अभी मैंने पूरा घर क्लीन किया था, हालांकि हमें पता था कि ये आने वाले हैं क्योंकि अपॉइंट, अपॉइंटमेंट लेके ही यहाँ पे काम किए जाते हैं, लेकिन फिर भी बहुत घर बीमारी वाला था, सो वो भी अच्छा नहीं था, मुझे वेट करना, इतना क्लीन करना ही करना था। पता था मुझे कि मुझे फिर से सारा कुछ करना पड़ेगा। सो यहाँ पे every day single all three of days मैंने सारा कुछ स्वीपिंग किया, मॉपिंग किया। सो मेरा तीन दिन ऐसे ही चला गया इस घर में पूरा क्लीन करने में। लेकिन उसके बाद जब क्लीन हो गया ना तब ऐसा लगा कि चलो फाइनली सारा कुछ डन हो गया। सो यहाँ पे फर्स्ट डे इस तरह से पेंट किया गया है पूरे घर को, आप देख सकते हो सारी जहाँ छोटी-छोटी सी चीज़ें हैं लेकिन पूरा एरिया कवर किया गया है। सो सभी जगह, अ, पेंट पेंट होता है। और पेंटिंग के बाद नेक्स्ट डे जब स्क्रैपिंग होती है ना वो बहुत बड़ा टास्क था उनके लिए, तो शायद पता नहीं, लेकिन हमारे लिए बहुत बड़ा टास्क इस मीन्स, मीन्स के cleaning वाइज। सो यहाँ पे मैं आपको बता रही हूँ पूरे घर में इस तरह से बेडरूम्स में, बाथरूम्स में सारा कुछ किया गया है, अपस्टेयर एंड डाउनस्टेयर। सो हाँ, सो आज सारा पेंट किया गया है, कल इसे आएंगे स्क्रैपिंग करने के लिए। હવે શું કરવા બેઠી તું?
હા, અચ્છા ને આ દેખાયું નતું એટલે આ લોકોને કીધું નહીં, પણ જો અહીંયા આ જાય છે like this line.
શું કરે છે? તું કરે જ જાતે?
Yeah, I'm gonna uh, fix it.
वो લાસ્ટ યર આ મૂકીને ગયા હતા એ છે નહીં બસ?
Yeah. Oh man. <laughs>
सो यहाँ ये सोफ़ा के पीछे हम लोग बताना ही भूल गए उन्हें, हमारी भी नज़र नहीं गई थी। सो मौसमी की नज़र गई तो शाम को वो पेंट करने लग गई, करने लग गई कि मैं कर देती हूँ, सो कल जब आएंगे ना तो स्क्रैपिंग हो जाएगी इसके ऊपर। और ये पेंट का बकेट लास्ट ईयर जब हमने हाउस बाय किया ना तभी ये घर वाले ही यहाँ पे रख के गए थे हमारे लिए कि अगर आपको कुछ भी ऐसा लगे ना तो आप कर सकते हो, छोटी-मोटी इस तरह की चीज़ें। सो ये इस टाइम अच्छे से हमारे लिए यूज़फुल हो गई, काम में आ गई ये चीज़ें। और इसका बस यही रहता है, मेरे जैसे मैं भी यूज़ टू ऐसे ही थी, अभी भी हूँ, लेकिन बहुत सारी चीज़ों में मैंने छोड़ दिया है अब। लेकिन ऐसे ही थी कि कोई काम करे ना वो पसंद ना आए, फिर से करना। ये तो हालांकि हम भूल गए थे और करने बैठी है, लेकिन ये मेरी तरह ही है एक्चुअली।
इवनिंग का टाइम है, उसी दिन का सारा कुछ यहाँ पे से हमें लेना है, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि कल बहुत बड़ा वो कहते हैं ना गंदे वाला घर होने वाला है। सो हमें पता है, इस हिसाब से हमने सारी चीज़ें रिमूव कर दी। इस तरह इस बार ना फीलिंग इस इस टाइम इस तरह की आ रही है कि जैसे हम मूविंग कर रहे हैं, क्योंकि सारे डेकोरेशन की चीज़ें लेना और सारे सोफ़ा वगैरह फर्नीचर के ऊपर हमें कवर करना और ब्लैंकेट्स चादर जो वगैरह है ना, हम लोग जब मूव हुए थे तो मुझे लगा चलो मैं इसे डोनेट कर देती हूँ, कहीं पे अच्छा तो निकाल देती हूँ, लेकिन सम रीज़न से नहीं निकाला कि चलो कहीं ना कहीं काम में आ जाएगा। सो बॉक्सेस में भर करके मैंने गराज में रख दिया था, लेकिन इस बार अच्छे से काम आ रहा है कवर करने के लिए। सो गुड थिंग मैंने वो निकाला नहीं। एक स्टोरेज प्रॉब्लम हो जाती है, लेकिन कुछ चीज़ें स्टोरेज करने में भी काम में आ ही जाती है। सो आप देख सकते हो यहाँ पे सारा कुछ ले लिया, सब कुछ अच्छे से कवर किया और इसके बाद यहाँ पे ऊपर भी इसी तरह से हमने कवर किया है। बेडरूम्स में, क्लोजेट्स में, कपड़े के ऊपर भी कवर करना बहुत बड़ा, जैसे मैंने कहा, टास्क था। आज पूरा मूविंग वाली फीलिंग आ रही है अभी, और थोड़ा सा ना इरिटेटिंग भी हो रही थी कि क्यों घर क्लीन किया, ये पता था कि ये होने वाला है, फिर से सारा कुछ गंदा होने ही वाला है, हमें साफ फिर से करना है। लेकिन जब गंदा होता है ना घर, जब बीमारी वाला घर होता है, तो उस समय हमें ये सारी चीज़ें नहीं नज़र आती, बस एक एक ही डायरेक्शन में दिमाग जाता है कि नहीं क्लीन करना ही करना है बस। सो आप देख सकते हो यहाँ पे सब कुछ अच्छे से कवर हो गया है। और ये नेक्स्ट डे है, मॉर्निंग में फिर से आ गए थे और जैसे मैंने कहा अब ये स्क्रेपिंग करेंगे और स्क्रेप करने में ना सारा डस्ट उड़ता है पेंट का, सो उसी वजह से ये बहुत घर इस आ, ये सेकंड डे बहुत ही मेसी वाला घर था। सो आप देख सकते हो कितनी सारी स्क्रेपिंग यहाँ पे पेंट की निकली है। और ये लोग भी अपने हिसाब से वैक्यूम वगैरह करके गए थे जहाँ जहाँ उन्होंने स्क्रेप किया था। लेकिन जैसे मैंने कहा कि ये मोटा मोटा वाला जो होता है वो लोग ले लेते हैं, that is really helpful actually. लेकिन ये डस्ट जो फर्नीचर के ऊपर उड़ता है, हमारी चीज़ें के ऊपर उड़ती है, वो तो हमें ही क्लीन करनी होती है। और आप देख सकते हो यहाँ पे वैक्यूम तो उन्होंने कर लिया, लेकिन जो वाइट धब्बे यहाँ दिख रहे हैं ना, स्टेन दिख रहे हैं, इसे तो मॉपिंग करने से ही जाएगा। सो जैसे मैंने कहा ऑल थ्री डेज़ मेरे वैक्यूम एंड मॉपिंग में ही गए हैं, बहुत सारा टाइम इसमें लगा है। अच्छा, यहाँ पे मैं एक बात करना चाहूँगी, मुझे बहुत सारे कमेंट रिसीव होते हैं कि जैसे कि बेकिंग सोडा किस तरह से लेना है, हम ले सकते हैं या नहीं ले सकते हैं, अश्वगंधा हो गया, कुछ और हर्बल रिलेटेड चीज़ें हो गई, मेरी डाइट के बारे में, मैं कब से मैंने खाना स्टार्ट किया एक टाइम। सो ये सारी चीज़ें ना मैं वन बाय वन करके आप लोगों के साथ वीडियो में शेयर करूँगी, क्योंकि कमेंट में रिप्लाई करना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है, क्योंकि इतना एक्सप्लेन नहीं कर पाऊँगी वहाँ पे। कुछ चीज़ें होती हैं जिसे मैं अच्छे से समझाना चाहती हूँ आप लोगों को, जो अच्छे से आपको समझ में आए।
What is this, baby?
Hi.
Is this my baby or someone else?
It's me.
Huh? That's you, beta?
Mostly the contractor.
What?
I'm mostly the contractor.
Mostly the contractor, okay. <laughs> So यहाँ पे तीसरा दिन है और आप देख सकते हो मौसमी ने यहाँ पे स्क्रैपिंग की, क्योंकि वो लोग इस जगह पे स्क्रैप करना भूल गए थे। होता है कई बार ना इतनी सारी जगह हो तो उनसे भी मिस्टेक हो जाती है। सो मौसमी ने उनके आने से पहले ही स्क्रैपिंग कर ली, जिससे वो सारा कुछ इसके ऊपर अगेन पेंट करना, क्योंकि अब इसको इवन आउट करना होता है। सो आप देख सकते हो यहाँ पे लेडीज़ आई हुई है, तीन लेडीज़ हैं इस कंट्री में, ये इस तरह के काम भी लेडीज़ करती हैं। सो सम टाइम ना इन लोगों को देख के भी बहुत मोटिवेट फील होती है। यहाँ बुढ़े हो जाए, छोटे बच्चे हो जाए, कोई भी यहाँ ऐसा कोई कंट्रोलिंग नहीं होता है। इंडिया में हालांकि अगर लेडीज़ काम इस तरह के करे तो आ, कितनी सारी क्रिटिसाइज़ मिल जाती है उन, उन लोगों को, बूढ़े करे तब भी मिल जाती है। यहाँ कोई इस तरह की क्रिटिसाइजिंग नहीं होती है, ये देख के बहुत अच्छा लगता है। अच्छा, एंगेजमेंट में जाना है, उसके लिए मैं डिसाइड कर रही थी क्या पहनना है। ये गाउन मैंने लिया था इंडिया से, लेकिन इसके ना डीप कट बहुत है बैक में। एक बार मैंने पहना, एक्चुअली मैं मौसमी के लिए लेके आई थी, लेकिन मौसमी को ये बिल्कुल भी कलर पसंद नहीं आया, इसका डिज़ाइन पसंद नहीं आया, और मुझे काफ़ी पसंद है ये, लेकिन अब सोचा मैं पहन लूँ। सो देखती हूँ मैं क्या पहनूँ। यहाँ सिंपल सा लंच बन गया है क्योंकि आज बहुत थकान हो रही थी। सो मूंग की दाल एंड राइस, बस यही बन रहा है लंच में। सो यस, आप लोग डेफिनेटली कमेंट कीजिए, मैं कमेंट का रिप्लाई वीडियो थ्रू आपको दे दूँगी, सो अच्छे से मैं उसे एक्सप्लेन कर सकूँ डिटेलिंग में। सो बुरा मत मानना आपका कमेंट में का मैं जो रिप्लाई कमेंट में ना दे पाऊँ तो, क्योंकि समटाइम मैं लाइक एंड हार्ट दे देती हूँ, इसका मतलब कि मतलब कि उस, उस कमेंट को मैंने ध्यान में रखा है। सो मैं वीडियो में वन बाय वन करके उसका रिप्लाई दे दिया करूँगी, सो आपको अच्छे से वो समझ आ जाए। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। Take care and bye bye.